Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 22nd of March 2021. तो गाइज आज है तारीख 22 मार्च 2021। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। और गाइज अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे रखा है। करना क्या है, आप लोग को उस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और जाकर उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने से फायदा ये होगा आप लोग डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसा रेड कलर का बटन आ रहा होगा नीचे की साइड, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ। चलिए बढ़ते हैं आगे, यहाँ पे स्टार्ट करेंगे डिस्कशन। ये है हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात करी गई है मिलन टू टी मिसाइल के बारे में। तो बेसिकली हुआ क्या है, तो ये जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है इन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया डीपीएसयू और बीडीएल के साथ। अब ये डीपीएसयू और ये बीडीएल क्या है? डीपीएसयू मतलब defence public sector undertaking, BDL मतलब भारत डायनामिक्स लिमिटेड। इन लोगों के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया ताकि ये लोग जो है हम लोगों को सप्लाई करने वाले हैं Milan T two anti tank guided missile. और ये कितनी मिसाइल सप्लाई करेंगे? 4960 मिसाइल्स। अब आप लोगों को मालूम होगा ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल जिसको हम लोग एटीजीएम भी बोलते हैं, ये बेसिकली कौन सी मिसाइल है जो कि टैंक वगैरह को बहुत ही आराम से उड़ा सकें, उनको हिट कर सकें, या जो कि बहुत सारे आर्मर्ड व्हीकल्स होते हैं तो उनको भी ये मिसाइल हिट कर देती है ईजिली। ओके, तो बेसिकली ये मिसाइल हम लोग एक तरीके से मैन्युफैक्चर करवा रहे हैं इन कंपनीज से। और इसमें कितनी कॉस्ट लग रही है? लगभग 1188 करोड़ रुपए तक का कॉस्ट लग रहा है। और ये मिसाइल हम लोग किस लिए कर रहे हैं? ये हम लोग अपनी आर्मी को देने के लिए ये सारी चीज़ें तैयार कर रहे हैं। ओके, तो नाम याद रखना मिलन टी टू इसका नाम है। अब अगर हम बात करें ये एटीजीएम यानी एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, ये हम लोगों ने देख लिया। अब इसकी रेंज कितनी है, वो है 1850 मीटर की रेंज है, मतलब कि ये एक मीडियम रेंज मिसाइल है। इसको कौन प्रोड्यूस करेगा? वो करेगा बीडीएल। बीडीएल क्या होता है मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पे फुल फॉर्म बताया था स्टार्टिंग में। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे बीडीएल क्या है बेसिकली, यहाँ पर एक तरीके से आप कह पाओगे इन लोगों को लाइसेंस दे रखा है फ्रांस की कंपनी ने, ठीक है। तो फ्रांस की कंपनी ने एक तरीके से लाइसेंस दे रखा है किसके द्वारा? एमबीडीए के द्वारा। तो हमारे पास फ्रांस की कंपनी के द्वारा लाइसेंस मिला हुआ है, तो हम लोग उसके अंडर में फ्रांस की टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल करके जो है इन मिसाइल को डेवलप कर सकते हैं। यहाँ पे हमने भारत डायनेमिक्स लिमिटेड इसका नाम रख दिया है, लेकिन आप देख पाओगे तो ये जो हमने आप कह सकते हो टेक्निक्स वगैरह ली हैं वो हमने फ्रांस से ली हैं। एमबीडीए मिसाइल सिस्टम करके वहाँ का सिस्टम है, तो उससे हम लोगों ने लाइसेंस ले रखा है। अब हम लोग भी यहाँ पर यही फ्रांस की टेक्निक्स का इस्तेमाल करके ये मिसाइल्स को प्रोड्यूस करते हैं। नाउ याद रखना, फ्रांस को अगर हम लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं ये मिसाइल तो फिर फ्रांस थोड़ा बहुत यहाँ पर रॉयल्टी ले लेता है इस चीज़ को लेकर, ठीक है। नहीं थोड़ा बहुत हम लोग फ्रांस को भी पेमेंट कर देते हैं, क्योंकि हालांकि हम लोग ये फ्रांस के मेथड का इस्तेमाल कर रहे हैं। ओके, नाउ यहाँ पे आप लोगों को ध्यान रखना है जो ये मिसाइल है ये ग्राउंड से भी फायर करी जा सकती है, यानी कि ज़मीन से भी हम इसको फायर कर सकते हैं, साथ ही साथ व्हीकल से भी हम लोग इसको फायर कर सकते हैं। तो ये मिसाइल आप कह सकते हो मल्टीपर्पज़ के लिए इस्तेमाल करी जाने वाली है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाएगी हमारी आर्मी के लिए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लोग अपनी आर्मी के लिए आज के टाइम पर ये ऐसी चीज़ों को तैयार करें, क्योंकि एक हमारा बहुत बड़ा इनिशिएटिव भी है आत्मनिर्भर भारत का इनिशिएटिव। इसके अंदर हम लोगों ने तय किया था कि जो डिफेंस सेक्टर डिफेंस सेक्टर है वहाँ पर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा खुद अपनी चीज़ों को मैन्युफैक्चर करेंगे। तो हम यहाँ पर यही कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग चीज़ों को अपनी तरफ से मैन्युफैक्चर कर पाएँ और वही चीज़ें हो रही हैं आगे भी। नाउ देखेंगे आगे क्या होता है, कब तक यहाँ पर ये चीज़ें इंप्लीमेंट हो पाती हैं। ओके, आते हैं आर्टिकल नंबर सेकंड की तरफ। बात करी रही है ग्राम उजाला के बारे में। तो जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ पावर हैं इन्होंने लॉन्च किया है ग्राम उजाला प्रोग्राम को। कहाँ पर? बिहार के अंदर। बिहार के अंदर अरा है, वहाँ पे लॉन्च किया है। बेसिकली और भी जगह पर इसको लॉन्च किया गया है। इसके अंदर क्या होगा, इस प्रोग्राम में सात वाट और बारह वाट के एलईडी बल्ब्स दिए जाएंगे, ठीक है। तीन तीन साल की वारंटी रहेगी इसमें। तो फिर जो गांव में लोग हैं, रूरल कंज्यूमर्स हैं, उनको ये दिए जाएंगे। जो उनके पुराने बल्ब हैं वो आप ले जाके उनको दे सकते हो, उसके बदले में आपको ये सात वाट और बारह वाट के एलईडीज़ मिल जाएंगी। और आप देख सकते हो ये जो एलईडी है ये आपको लगभग दस रुपये ईच मिलेगी, आपको दस रुपये खर्च करने पड़ेंगे एक एलईडी के लिए, और बदले में आपको पुरानी वाली आपकी एलईडी वो दे देनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोला यह गया है हर एक घर को लगभग पाँच एलईडीज़ दी जाएंगी, ओके, इस प्रोग्राम के अंडर में। नाउ यहाँ पे अगर हम बात करें जो ये प्रोग्राम का पहला फेज़ होगा उसके अंदर हम लोग पंद्रह मिलियन यानी लगभग डेढ़ डेढ़ करोड़ एलईडी बल्ब्स देने वाले हैं, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कौन कौन से गांव में? बिहार के अंदर आरा में, वाराणसी उत्तर प्रदेश में, विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश के अंदर, नागपुर महाराष्ट्र के अंदर। तो यहाँ यहाँ जगह पर साथ ही साथ वेस्टर्न घाट के कुछ विलेजेस में भी यहाँ पर हम लोग ये एलईडीज़ को डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। ये जो ग्राम उजाला प्रोग्राम है इसको हम लोग जल्दी इंप्लीमेंट करेंगे और लगभग यहाँ पे हर गांव के पांच डिस्ट्रिक्ट के अंदर इसको इंप्लीमेंट करा जाएगा। जो रूरल हाउस होल्ड हैं उन वहाँ पर मीटर्स लगाना भी कंपलसरी होने वाला है, मीटर्स वगैरह भी इंस्टॉल करे जाएंगे, ठीक है। जो भी गांव में घर होंगे वहाँ पर भी मीटर वगैरह भी, अभी मीटर होता है ना, तो उसको भी इंस्टॉल करा जाएगा। अभी के लिए जो ये प्रोग्राम है इसे हम लोग पांच डिस्ट्रिक्ट के गांव के अंदर ही हम लोग सिर्फ अभी दे रहे हैं। वो कौन कौन सी जगह है हम लोगों ने अभी देख लिया, कौन कौन सी जगह है वो पांच जगह, ये बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और यहाँ पे वेस्टर्न गुजरात, इन्हीं जगह पर हम लोग अभी ये प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। ओके, आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आर्टिकल नंबर फोर बात करता है खादी मुजीब जैकेट के बारे में। तो ये जैकेट को आप लोग देख लो, ये वही जैकेट है जिसके बारे में चर्चा करी जा रही है। तो ये जो Khadi and village industry commission है, जो कि एक बहुत बड़ी बॉडी है हमारी कंट्री के अंदर, जिसको हम लोग के वी आई सी बोलते हैं, इन्होंने सप्लाई कर दिया है hundred custom hundred custom design Mujib jacket. Mujib jacket की सप्लाई करी जा रही है, ठीक है।
क्या हमारे प्राइम मिनिस्टर अभी बांग्लादेश के विजिट पर जाने वाले हैं 26 मार्च से लेकर 27 मार्च तक, ठीक है। तो यहाँ पर ये जैकेट्स को भेजा जा रहा है वहाँ पर, आप देख पाओगे जो कि ये अटायर होंगे, ये अटायर जो भी कपड़े हो, होंगे, जैकेट्स होंगी, ये वहाँ के ऑफिसर्स वगैरह के लिए ये भेजी जा रही है। नाउ इस तरीके से आप लोग देख पाओगे ये है वो जैकेट्स, और यहाँ पर इस तरीके से पैकिंग होगी इनके अंदर और फिर इस थैले में जा करके ये जैकेट्स भेजी जाएंगी। नाउ ये मुजीब जैकेट न्यूज़ के अंदर क्यों है, बेसिकली यहाँ पर क्यों न्यूज़ में है, क्योंकि ये मुजीब जैकेट जो है बांग्लादेश के फादर ऑफ द नेशन के द्वारा पहनी जाती थी। जो फादर ऑफ द नेशन कौन कहलाते हैं, यहाँ पे आप देख पाओगे बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान कहलाते हैं। तो यहाँ पर इनके द्वारा ये जैकेट पहनी जाती थी, उस वजह से इसको और ज़्यादा पॉपुलैरिटी देने की बात करी गई है। और बांग्लादेश लगभग सेलिब्रेट कर रहा है मुजीब बोर्शो, यानी कि जो बर्थ एनिवर्सरी आप कह सकते हो 100 साल इनके बर्थ एनिवर्सरी को हो चुके हैं, तो फिर उसी को हम लोग जो है सेलिब्रेट कर रहे हैं। और इसी के साथ साथ जो Indira Gandhi cultural centre of India high commission है ढाका के अंदर, ठीक है, उसने ऑर्डर दिया था 100 मुजीब जैकेट का। अब यहाँ पे 100 मुजीब जैकेट का ऑर्डर हम लोगों ने पूरा कर दिया है और हम लोग यहाँ पर इन जैकेट का ऑर्डर सप्लाई कर चुके हैं, ठीक है। अब समझ गए ना आप कहाँ पर ये जैकेट को हम लोग सप्लाई कर रहे हैं, ओके। फिर उसके बाद यहाँ पे 26 मार्च और 27 मार्च में जो है हमारी मीटिंग होने वाली है। जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो 2 दिन की विजिट पे जाएंगे बांग्लादेश। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो मुजीब जैकेट है इनको स्पेशली पैकिंग वगैरह करके भेजी जाएगी। तो आप देख पाओगे जो जैकेट है इनको आप कह सकते हो कैरी करा जाएगा एक designated plastic mix handmade paper carry bag के साथ, जैसा मैंने भी आप लोगों को वो कैरी बैग्स दिखाए थे उनमें जो है इनको सप्लाई करा जाएगा, जो कि बनाया गया है KVIC के द्वारा, यानी कि Kumarappa national handmade paper institute जो कि जयपुर में है, उनके द्वारा ये सारी चीज़ें बनाई गई हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल आज का हमारा मे बी फिफ्थ आर्टिकल है। बात करी गई है हीलियम के बारे में। तो हीलियम जो गैस है आपको गुब्बारों के अंदर देखने को मिलती है, है ना। तो जो हीलियम है अभी बेसिकली बात करें तो यूएस से हम लोग काफ़ी हद तक इंपोर्ट करते हैं। तो यूएस ने क्या करा है, अब यहाँ पे यूएस 2021 के अंदर ये जो हीलियम का एक्सपोर्ट है उसको कट ऑफ करने वाला है, उसको कट डाउन करेगा, अब एक्सपोर्ट कम करेगा, ठीक है। तो उसी वजह से न्यूज़ के अंदर है। तो हीलियम के बारे में पढ़ेंगे, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है और इंपॉर्टेंट बनेगा। तो सबसे पहले हीलियम के बारे में याद रखना, एटॉमिक नंबर इसका 2 है, इसका सिंबल He है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, नेम इसका हीलियम आप लोगों को मालूम चला गया, एटॉमिक वेट क्या है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर इसका हेक्सागोनल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फिजिकल स्टेट क्या है, ये एक गैस है। तो आप लोग देख सकते हो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है। दो तीन चीज़ें याद रखना, न्यूज़ के अंदर है, इसी टाइप से रिलेटेड क्वेश्चन आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से पूछे जा सकते हैं। अब ये हीलियम के बारे में बात करें तो ये बेसिकली एक कलरलेस, ओडरलेस, टेस्टलेस एक नोबल गैस है। और आप देख पाओगे जो डच फिजिस्ट हैं जिनका नाम है कैमरलिंग ओनेस, इन्होंने क्या करा, ये लिक्विफाइड हीलियम को आप कह सकते हो इनको इसको ठंडा करा, आप कह सकते हो helium by cooling the gas. इन्होंने हीलियम को लिक्विफाइड किया कैसे, जो गैस है उसको ठंडा करा लगभग माइनस टू सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पर। ओके, उसके बाद आप देख पाओगे इंडिया के अंदर जो राजमहल वॉल्केनिक बेसिन है, कहाँ पे, झारखंड के अंदर, वो एक बहुत बड़ा स्टोर हाउस है हीलियम का। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो स्टोर हाउस है बहुत बड़ा हीलियम का, बिलियंस ऑफ ईयर से वहाँ पे हीलियम है, ठीक है। तो आज के टाइम पर इंडिया जो है अब यहाँ पर इसके ऊपर काम कर रहा है और आने वाले टाइम पे भविष्य में हम लोग इस हीलियम का एक्सप्लोरेशन करने वाले हैं, क्योंकि अब जो है यूएसए जब कट ऑफ करेगा तो हमें ज़रूरत पड़ेगी, तो हम लोग अब अपनी तरफ से इस पर्टिकुलर एरिया से हीलियम को एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे। यूएस एंड हीलियम के अगर हम बारे में बात करें तो यूएस के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में हीलियम पाया जाता है। किस किस ने मिलकर डिस्कवर किया है, वहाँ के केमिस्ट हैं हैमिल्टन कैडी और डेविड मैकफार्लैंड, इनके द्वारा डिस्कवर करा गया था। जो हीलियम का प्रेजेंस है वो नेचुरल गैस के अंदर है। फिर उसी के द्वारा बहुत सारी चीज़ों में अमेरिका के अंदर ये हीलियम पाया गया, ठीक है, लार्ज क्वांटिटीज़ में पाया गया। फिर उसके बाद यूएस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सपोर्टर बन गया हीलियम गैस का पूरे दुनिया के अंदर। हम लोग भी हीलियम जो है यूएसए से इम्पोर्ट करने लगे। फिर आज के टाइम पर देखें तो यूएसए प्लान ये कर रहा है कि जो हीलियम का एक्सपोर्ट है वो कम कर देगा, उसमें कट ऑफ करने वाला है, तो उसी वजह से न्यूज़ के अंदर है और हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ आते हैं, बात करी जा रही है ग्रेट निकोबार आइलैंड के बारे में। तो आपने अंडमान और निकोबार आइलैंड के बारे में सुना होगा। तो जो ग्रेट निकोबार आइलैंड है वहाँ पर हम लोग कुछ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लगाने वाले हैं, वहाँ पर विकास करा जाएगा। तो आप देख पाओगे लगभग मोर देन 150 स्क्वायर किलोमीटर का जो लैंड है वो अवेलेबल करा जा रहा है नीति आयोग का जो ये प्रोग्राम है उसके फेस वन के लिए, यानी कि यहाँ पर हम लोग ढेर सारे प्रोजेक्ट्स लगाने वाले हैं, विकास करने वाले हैं। कौन सा एरिया है तो आप देख पाओगे ये है इंडिया का रीजन, ये है बे ऑफ बंगाल, यहाँ पे आप देख पाओगे अंडमान सी, ये हो गया अंडमान आइलैंड और ये हो गया निकोबार आइलैंड। तो बेसिकली ये जो रेड वाला डॉट देख रहे हो आप, ये वाला एरिया है इंडिया के कंपैरिजन में, ठीक है। यहाँ पर हम लोग डेवलपमेंट करेंगे और ये निकोबार आइलैंड आप लोग देख पाओगे, थोड़ा सा जूम करके दिखाया जाए तो कुछ इस तरीके से इसकी शेप है। तो अगर हम बात करें जो ये अमाउंट है, लगभग जो 910 स्क्वायर किलोमीटर का आप देख पाओगे एरिया है, ये आइलैंड है। फिर उसमें हम लोग क्या करने, कवर करने वाले हैं, लगभग 244 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर, यानी 244 स्क्वायर किलोमीटर में हम लोग आप कह सकते हो जो है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स लगाएंगे। जैसे कि 22 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर एयरपोर्ट कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा, उसके बाद एक बंदरगाह बनाया जाएगा, ट्रांसशिप पोर्ट बनाया जाएगा साउथ बे पर, ठीक है। लगभग कॉस्ट बताई जा रही है 12,000 करोड़ रुपए तक की कॉस्ट लगेगी। उसके बाद फ्री ट्रेड जोन बनाया जाएगा और कुछ वेयर हाउस बनाए जाएंगे, यानी गोदाम वगैरह टाइप की चीज़ें भी यहाँ पर बनाई जाएंगी, यानी डेवलपमेंट करने की बात करी गई है, ठीक है। तो ये सारी कुछ चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पर एक थ्रेट भी देखने को मिला है। थ्रेट क्या देखने को मिला है, ये बोला जा रहा है जो वहाँ के ट्राइबल पीपल हैं उन लोगों को परेशानियाँ होगी अगर हम लोग वहाँ पे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स लगाएंगे तो वहाँ पे जो रह रहे लोग हैं, ट्राइबल पीपल हैं, उन लोगों को आज के टाइम पर परेशानियाँ होती हुई नज़र आ सकती हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं।
आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात करी गई है आनंदपाल टू के बारे में। तो ये कौन है, पहले तो सुन लो ये न्यूज़ के अंदर क्यों आर्टिकल। तो जो हमारी सरकार है, गवर्नमेंट ने रिसेंटली यहाँ पे फॉर्म कर दी है, बनाई है एक कमेटी, ताकि जो तोमर सिंह अनंगपाल टू हैं, तो आप देख पाओगे ये इनका स्टैचू है, तो ताकि जो इनकी लेगेसी है, यानी कि जो अभी मरते दम तक इन्होंने जो भी कुछ करा है उसको पॉपुलराइज करा जा सके, तो उस वजह से गवर्नमेंट ने एक कमेटी बनाई है। अब पहले हम लोग इनके बारे में जान लेते हैं। जो अनंगपाल टू हैं, पॉपुलरली यहाँ पे अनंगपाल तोमर के नाम से जाने जाते थे और तोमर डायनेस्टी से ये बिलोंग करते थे। आज के टाइम पर देखें तो जो दिल्ली और हरियाणा है उस पर इन्होंने रूल किया है, लगभग आठ और बारह सेंचुरी की बात है ये। और जो ये अनंगपाल टू हैं is credited to have established and populated Delhi during his reign, यानी कि इनको क्रेडिट दिया जाता है दिल्ली को इन्होंने एस्टेब्लिश किया था, जो कि आज के टाइम पर आप देख पाओगे लगभग इलेवेंथ सेंचुरी में, ठीक है। और उसके बाद आप देख पाओगे इनके द्वारा बोला यह गया है, इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें बिल्ट करी हैं, जिसमें से लाल कोट फोर्ट और अनंगताल बाउली, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इनके द्वारा ये बिल्टअप करी गई थी, बनवाई गई थी। नाउ आप देख पाओगे महाराजा अनंगपाल टू मेमोरियल कमेटी, यानी ये जो कमेटी बनाई जा रही है जिसको हेड करेंगे बीजेपी के एक एमपी हैं जो कि यूपी के गोंडा से बिलोंग करते हैं, जिनका नाम है बृजभूषण सिंह। अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि ये इनकी एक स्टैचू बनाया जाएगा, स्टैचू ऑफ अनंगपाल टू बनाया जाएगा, कहाँ पर, दिल्ली हाई दिल्ली एयरपोर्ट पर, ठीक है। उसके बाद साथ ही साथ एक म्यूजियम बनाया जाएगा जो कि इनकी लेगेसी को हम लोग डिनोट करने वाले हैं। उसके बाद जो इनके द्वारा बनाया गया लाल कोट है उसको एक प्रोटेक्शन दी जाएगी, उसको एक प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट का दर्जा दिया जाएगा। तो ये है लाल कोट जो कि इनके द्वारा बनवाया गया था। चलो आगे आते हैं आज के लास्ट आर्टिकल की तरफ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात करी गई है एमएमडीआर अमेंडमेंट बिल के बारे में। तो अभी लोकसभा ने पास किया है ये एमएमडीआर अमेंडमेंट बिल। इसकी फुल फॉर्म है डेवलपमेंट, सॉरी या इसकी फुल फॉर्म है mines and minerals development and regulation amendment bill 2021, ठीक है। यहाँ पे क्या होता था बेसिकली, देखो जो कोल माइनिंग्स वगैरह करते थे हम लोग, कोयले की खुदाई वगैरह करते थे, तो उसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा यहाँ पे बिल को और, और बढ़ा दिया गया है। वो क्या बढ़ा दिया गया है, देखो होता क्या है, मान लो कोई बड़ा सा ग्रुप है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं अंबानी का नाम ले रहा हूँ। अंबानी का एक बहुत बड़ा ग्रुप है जो कि इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इन्होंने क्या कर रखा है, कोल को ले रखा है, पूरी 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 एक तरीके से कोल माइन के एरिया को ले रखा है अपने अंदर, ठीक है, अपने अंडर में ले रखा है पूरा का पूरा एरिया को इनको दे दिया गया है, पूरा का पूरा एरिया। अब क्या होता है, ये लोग अभी क्या करते हैं, अभी आज के टाइम पर क्या होता है ना, जितना कोल ये लोग प्रोड्यूस करते हैं, सॉरी जितना कोल ये लोग, जितनी इलेक्ट्रिसिटी इन्होंने प्रोड्यूस करनी होती है उतना ये लोग खुदाई करके कोयला निकालते हैं, ठीक है, अपने मतलब का कोयला निकालते हैं, बाकी ऐसा का ऐसा रहता है, मतलब माइनिंग कम हो रही है कोयले की। लेकिन अब क्या होगा, ये जो बिल पास हुआ है इसमें क्या होगा, अब यहाँ पे जो कैप्टिव माइनर्स होंगे, यानी जैसे इस टाइप के लोग होंगे जो जिन्होंने जिनके हाथ में पूरा का पूरा माइनिंग दे रखी है, ठीक है, वो लोग क्या करेंगे, अपने लिए तो निकालेंगे निकालेंगे, साथ ही साथ जो आधा सा जो भी बचेगा, ठीक है, जो भी आप कह सकते हो कोल की माइनिंग और ज़्यादा वो लोग कर सकते हैं, वो अलग से निकाल सकते हैं वो लोग, ठीक है। होगा क्या, यानी कि अब देखो उनको फ़ायदा होगा, जैसे मान लो मैंने अभी बताया, ये अब क्या कर रहे हैं, इनकी कोल माइने हैं, यहाँ से कोल निकाल लें, अभी इनको ज़रूरत पड़ रही है इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, अब इनको कोल की कम ज़रूरत पड़ रही है और बचा कुचा कोल जो बचा है उसका क्या करेंगे, इसकी माइनिंग नहीं करेंगे। अब क्या होगा, वो कोल निकाल कर उसको सेल कर देंगे, उसको बेच दिया जाएगा, तो बेचने से भी प्रॉफिट होगा, प्लस जो ये काम कर रहे हैं उससे भी प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो इस बिल के अंदर यही थोड़ा सा बढ़ावा दिया गया है कि जो बचा कुचा कोल होगा, अदर मिनरल्स होगा, उसको सेल कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं up to 50% of their production. जो प्रोडक्शन कर रहे हैं उसके 50% तक बेच दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और उसके लिए भी क्या होगा, जो राज्य होगा, राज्य को वो कंपनी एक रॉयल्टी पे करेगी, थोड़ा सा अमाउंट देगी ताकि वो एक्स्ट्रा माइनिंग कर सके और उससे पैसा कमा सके, ठीक है। समझ में गए ना, क्या समझ गए कि मान लो एक कंपनी है कोई, यहाँ पर वो कोल माइन करती है, उसने अपनी इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली प्रोड्यूस करती है, बिजली बनाने की कंपनी है, वो क्या करेगी, कोल का इस्तेमाल करेगी। अब यहाँ पे कोल जो उसने प्रोड्यूस किया है उसके 50% तक, पहले ऐसा नहीं था, अब क्या होगा, 50% तक वो बाहर बेच सकती है, पहले वो नहीं बेच सकती थी, अब वो अपना तो इस्तेमाल करेगी करेगी, 50% तक बाहर बेच सकती है और उसके लिए एक छोटा सा अमाउंट स्टेट गवर्नमेंट को देना होगा, एक रॉयल्टी पे करनी होगी राज्य सरकार को। तो ये होगा यहाँ पे ये खेल। तो अब इस बिल के अंदर ये थोड़ा सा बढ़ावा दिया गया है और वही चीज़ इसको बताई गई है और ज़्यादा कुछ नहीं है। बार बार आप देख पाओगे वही चीज़ करी गई है, एक फिक्स एडिशनल रॉयल्टी होगी जो कि पे करी जाएगी किनको, स्टेट गवर्नमेंट को। ओके, तो ये था सिस्टम एमएमडीआर के अंदर। आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा एक सिंपल से वर्ड के अंदर ख़त्म, ठीक है। तो क्योंकि ज़्यादा हम लोगों को क्या है ना, हमें कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना है और अपने जो नोट्स बना रहे हैं उसके अंदर 2-3 पॉइंट्स लिखते हुए चलना, ज़्यादा भंडार करके मत चलना, ठीक है। लिमिटेड सोर्स रखो, जैसे मैं बता रहा हूँ कि देखो करना क्या है ना, मैंने टॉपर्स के बहुत सारे इंटरव्यूज़ वगैरह मैंने भी बहुत पहले देखे थे, तो होता क्या, मैंने बहुत सारी चीज़ों की तरफ मैं भी बढ़ चुका था यार कि मैंने ये भी सोर्स लिया, ये भी सोर्स लिया, ये भी सोर्स लिया। तो सच्ची ये बता रहा हूँ, सोर्स को बहुत लिमिट रखो। हमेशा जो भी न्यूज़ आ रही है, ठीक है, हमेशा मान लो आज के दिन पर, मान लो आज के दिन पर 5 न्यूज़ आई है इंपॉर्टेंट, ठीक है, मान लो आई तो 10 थी, हमने 5 छाट के न्यूज़ इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकाल लिया। 5 न्यूज़ में से पहले 1 2 3 4 5 कौन कौन सी है लिख लो, फिर उस न्यूज़ के आगे पीछे की चीज़ें देख लो, उसका बैकग्राउंड क्या है, merits, demerits, pros, cons, effects, conclusion, ये तैयार कर लो। हर पांचों न्यूज़ का ये तैयार कर लो। रोज़ ऐसी काम चल करते हुए चलना है, आपके आंसर राइटिंग भी तैयार होती चली जाएगी, ठीक है, आपके पास आंसर प्रिपेयर होता हुआ चलेगा। क्योंकि आपको क्या चाहिए, जब एग्जाम होगा तो आपको 250 वर्ड्स तो चाहिए ही चाहिए, तो आप पहले से तैयार करके रखोगे हर एक टॉपिक का, हर एक इशू का 250 वर्ड में आंसर पहले से तैयार करके रख लो भाई, उसको रिवाइज करते रहो, करते रहो, करते रहो, ठीक है। जो ऑब्वियस सी बात है, वहाँ पे आपको 7 मिनट मिलना है, 7 मिनट के अंदर आपको 250 वर्ड में आंसर लिखना है, सोचने टाइम, सोचने तक का टाइम नहीं मिलने वाला, ठीक है, कि क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। तो आपको पहले से ही प्रिपेयर इस तरीके से करते हैं कि आप कोई भी इशू है, कोई भी न्यूज़ आ रही है, उसके बारे में पहले से ही ढाई सौ वर्ड का तैयार कर लो आंसर, घर पे बैठे बैठे नोट्स बना लो, ठीक है, उसको रिवाइज करते रहो, मल्टीपल टाइम रिवाइज करो। क्या आएगा क्वेश्चन आपके पास, देखो बैकग्राउंड तैयार है, इंट्रो तैयार है, प्रोज तैयार है, कॉन्स तैयार है, तो आपसे पूछे तो जा सकता है कि भाई हाँ ये जो स्कीम आई है इसके क्या फ़ायदे हैं, इस चीज़ के ऊपर क्या फ़ायदे हैं, इसकी चीज़ के ऊपर क्या नुकसान है, इसका क्या बैकग्राउंड है, आपके क्या विचार है, ठीक है। तो आपको ये पांच पर्सपेक्टिव याद करके चलने हैं आराम से, मतलब याद नहीं समझ के अपने नोट्स बना के चलने हैं और अपने एग्जाम को टैकल करना है। ओके, आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। नाउ मिलेंगे आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.